ओके, सो, uh, हम लोग P-N junction के बारे में पढ़ते हैं। हमारे पास P N junction, P N junction हमारे पास है। तो P-N junction में क्या होता है, हमारे पास एक, uh, इस तरह से सोचो, आपके पास, आप समझो कि एक, एक प्योर semiconductor टुकड़ा है, आपने इस तरफ इसमें बहुत सारा एल्यूमिनियम मिला दिया है। तो एल्यूमिनियम मिलाने का मतलब है आपने इस तरह से एल्यूमिनियम के एटम आप यहाँ पे दिखा रहे हो, ये एल्यूमिनियम के एटम से ये आपने एल्यूमिनियम मिला रखा है, ये एल्यूमिनियम के एटम है। एल्यूमिनियम कैसा होता है, एल्यूमिनियम एक्सेप्टर होता है। तो एल्यूमिनियम चाहता है कि वो एक एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर ले ताकि उसके पास जो होल है वो यानी कमी पूरी हो जाए। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक सर्किल डिनोट कर रहे हैं। ये सर्किल क्या है, ये होल्स को शो कर रहे हैं। तो आपका लेफ्ट हैंड साइड जो है वो P-type का बन गया। इस तरफ आपने क्या किया, जैसे एक चौक है, जैसे चौक है, मान लो प्योर semiconductor है, हमने इधर से इसके अंदर एक रंग मिलाया, मान लो कोई इंक डाली तो इंक ने आधे हिस्से को रेड कर दिया, और फिर इधर से इंक डाली तो आधे हिस्से को ब्लू कर दिया, तो आधा रेड आधा ब्लू, ऐसे तो जोड़ा नहीं हमने कि हमने रेड और ब्लू जोड़ा नहीं, बल्कि इसी को ऐसे रंग से इसमें भरा कि आधा रेड आधा ब्लू हो गया। तो ऐसे एक तरफ आपने एल्यूमिनियम मिला दिया, एक तरफ फास्फोरस मिला दिया। आपने फास्फोरस मिलाया तो इधर आपके फास्फोरस के एटम भाई यहाँ पर आ गए, ये हमारे पास फास्फोरस के एटम आ गए। फास्फोरस की टेंडेंसी क्या है, फास्फोरस एक इलेक्ट्रॉन अपने पास जो है एक्स्ट्रा, जो कि बहुत ही लूजली बाउंड है, उसको वो लूज कर देना चाहता है, और लूज करके वो क्या बनना चाहता है, वो लूज करके एक पॉजिटिव आयन बनना चाहता है। इस तरह का हो गया। तो आप देख रहे हो एक तरफ, अ, फास्फोरस की सेना खड़ी है with with excess extra electron, एक तरफ एल्यूमिनियम की सेना खड़ी है उस इलेक्ट्रॉन को कैच करने के लिए। अब क्या होता है, पह-, अब डिफ्यूजन होता है यहाँ पर। डिफ्यूजन मतलब हाई डेंसिटी के जो इलेक्ट्रॉन है वो एक तरह से हायर डेंसिटी से लोअर डेंसिटी की तरफ मूव करते हैं। जैसे ही मूवमेंट होता है तो मान लो ये इलेक्ट्रॉन जैसे गया, सबसे पहले यहाँ आया, उसने इस होल को क्या कर लिया, न्यूट्रलाइज कर लिया। तो इस फास्फोरस ने अपना इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से लूज कर दिया क्योंकि क्रिस्टल से बाहर निकल चुका है। इसका ये क्रिस्टल ये हिस्सा था, इससे बाहर होकर के यहाँ आ गया है। तो इस एल्यूमिनियम ने उस इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लिया है, तो ये निगेटिव आयन हो गया, और ये अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर चुका है तो पॉजिटिव आयन। ऐसे इन्होंने भी किया निगेटिव पॉजिटिव, ऐसे इन्होंने भी किया निगेटिव पॉजिटिव। तो अब आप क्या देख रहे हो, सिर्फ पॉजिटिव आयन की लेयर और निगेटिव आयन की लेयर, इतना ही दिख रहा है। तो इन, इन लोगों ने तो ये कर लिया है, लेकिन जब ये पीछे वाले इलेक्ट्रॉन है ये भी डिफ्यूज होकर के इधर आते हैं, तो जैसे ही वो इस हिस्से में पहुंचते हैं तो इनके सामने निगेटिव आयनों की लेयर पड़ जाती है। ये लेयर पहली बार में नहीं थी, पहली बार में तो वहाँ पर एल्यूमिनियम का एटम था जो कि तुरंत ही इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लेता है। लेकिन जब दूसरी लेयर के इलेक्ट्रॉन आते हैं तो उनके सामने आयनों की एक लेयर आ जाती है। तो क्या होती है, ये आयन की लेयर इन इलेक्ट्रॉनों को तुरंत यहाँ से वापस भेज देती है, रिपल कर देता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज है, आयन निगेटिवली चार्ज है, तो रिपल हो जाते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ पर ये जो junction बना है, इस junction के इर्द गिर्द एक ऐसा रीजन क्रिएट हो जाता है, एक ऐसा क्षेत्र क्रिएट हो जाता है जिस क्षेत्र के अंदर कोई भी चार्ज कैरियर अपने आप नहीं आ पाता। मोबाइल चार्ज कैरियर मतलब अगर मान लो सोचो होल है, अगर होल चलना शुरू करे तो होल इधर आएगा, ये पॉजिटिव आयन की लेयर से वापस से चिटक के इधर चला जाएगा। तो ये आपके पास एक ऐसी पॉजिटिव और निगेटिव आयंस की ऐसी लेयर बन जाती है बच्चों, जो कि इधर से इलेक्ट्रॉनों को जंप नहीं करने देती, इधर से आए होल को जंप करने नहीं देती। आप मान सकते हो कि यहाँ ऐसा लग रहा है कि निगेटिव बैटरी इधर है, एक पॉजिटिव सिरा इधर है, तो ऐसा लग रहा है यहाँ पर एक पॉजिटिव निगेटिव प्लेट, एक इंटरनल बैटरी बन चुकी है, जिस बैटरी की इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से है, आई इंटरनल। अब ये जो इस ये जो आयनों की लेयर है, इनकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करती है, इलेक्ट्रॉनों के इस मोशन को रोकती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो नेगेटिव प्लेट से पॉजिटिव प्लेट की तरफ मूव करते हैं opposite to the electric field, तो इसीलिए इलेक्ट्रॉन इस इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड से इधर रहते हैं और ये होल जो है इस तरफ रहते हैं। इस प्रकार से हम एक इस इस पूरे सिस्टम को क्या कहते हैं, इस पूरे इस पूरे रीजन कहते हैं पोटेंशियल बैरियर। बैरियर क्यों कह रहे हो, आप समझ पा रहे होगे। बैरियर इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये एक तरफ के इलेक्ट्रॉनों को दूसरी तरफ के होल से मिलने से रोकता है। जैसे हम लोग देखते हैं ना, पुलिस पुलिस बैरिकेटिंग होती है, तो एक तरफ पुलिस की पूरी फोर्स खड़ी है, एक तरफ प्रदर्शनकारी खड़े हैं, बीच में लोहे की बैरिकेटिंग है। ये बैरिकेटिंग सीधे इन दोनों को एक दूसरे से भिड़ने से रोकती है। अच्छा, अगर इस बैरिकेटिंग को पार करना है तो क्या करना पड़ेगा, इधर से लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, फिर उठाल उछाल करके उस बैरिकेटिंग उस तरफ फेंकते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो क्या होगा, ये एनर्जी के साथ टकराएंगे, लेकिन फिर उस बैरिकेटिंग से इधर उधर उधर चिटक जाएंगे। तो ऐसा ही यहाँ पर भी होता है, क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड होती है और इलेक्ट्रिक फील्ड पोटेंशियल के साथ जुड़ी होती है, तो इसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड बैरियर की बजाय ज़्यादा बेहतर वर्ड जो होता है वो होता है potential. Potential is a more profound thing, तो हम इसको पोटेंशियल बैरियर कहते हैं। एक चीज़ और है, यहाँ पर ये जो रीजन क्रिएट हो रहा है जिसकी अपनी कुछ मोटाई होती, कुछ माइक्रोमीटर से लेकर के कुछ नैनो, कुछ माइक्रोमीटर से लेकर के कुछ आ, कम ज़्यादा हो सकती है। तो ये जो डिप्लीशन लेयर, इसे क्या कहते हैं डिप्लीशन लेयर। डिप्लीशन लेयर क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ से मूविंग चार्ज कैरियर डिप्लीट हो जाते हैं। डिप्लीट मतलब क्षय हो जाते हैं। हिंदी में इसका नाम जो होता है उसे कहा जाता है अवक्षय परत। अवक्षय परत इसलिए कहते हो क्योंकि यहाँ से किसी तरह से चार्ज कैरियर नहीं रह सकते। यहाँ पर कुछ रह सकते हैं तो आयन रह सकते हैं, ये घुमंतु इलेक्ट्रॉन या घुमंतु होल इस रीजन में नहीं आ सकते। ये अवक्षय परत है, यहाँ से इनका क्षय हो चुका है। It is like a no man's land, इसे हम कहते हैं कि नहीं इस इलाके में कोई नहीं प्रवेश कर सकता, पुलिस ने एक बैरिकेटिंग कर दी है। तो वैसे ही ये जो पूरा हिस्सा होता है, इस हिस्से में किसी तरह का मोबाइल चार्ज कैरियर नहीं आ पाता है। तो अगर हम बैंड डायग्राम, अगर हम इस तरह से बॉक्स डायग्राम के थ्रू बनाना चाहें तो हम देखते हैं कि हमारा P N junction device बन चुका है।
इस P N junction device के अंदर एक इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो गई, जो कि वहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव आयन की लेयर बनी है। ये लेयर अपने आप बनी है, इसको आपने बनाया नहीं है, डिफ्यूजन के थ्रू आपने खाली फास्फोरस एल्यूमिनियम को मिलाया एक एक सर्टेन कंसंट्रेशन से, उसके बाद का सारा काम ऑटोमेटिकली स्पॉन्टेनियस तरीके से होता चला गया और यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव आयंस की एक कंप्लीट लेयर बन गई। ये जो लेयर होती है ये डिप्लीटन, डिप्लीशन लेयर भी कहलाती है, क्योंकि यहाँ पर मोबाइल चार्ज कैरियर्स नहीं होते। तो आपका नॉर्मल P N junction इस तरह से काम करता है। अच्छा, आप कहते हो फिर इससे फ़ायदा क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनों का तो फ्लो होना चाहिए करंट के लिए, बिल्कुल फ्लो होना चाहिए, लेकिन उस फ्लो होने के लिए इस इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड का कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि ये इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉनों को इधर आने से रोक रही है। तो हम कहते हैं चलो ऐसा करते हैं, बाहर से एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं और बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट होगी। तो यानी कि semiconductor device के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कह रही है कि नहीं, इधर के इलेक्ट्रॉन इधर रहेंगे, होल इधर रहेंगे। बाहर से एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो कह रही है नहीं, इलेक्ट्रॉन इधर जाएंगे, होल इधर जाएंगे। तो बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह के क्रॉस वेंटिलेशन कह लो, एक क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन को सपोर्ट कर रहा है। अंदर के इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं नहीं, इलेक्ट्रॉन इधर रहेंगे, होल इधर रहेंगे। लेकिन जब बाहर के इलेक्ट्रिक फील्ड अगर बढ़ना शुरू हो जाए तो क्या होगा, धीरे धीरे अंदर वाली इलेक्ट्रिक फील्ड अब इलेक्ट्रॉनों को होल को अलग नहीं रख पाएगी, क्योंकि बाहर का सपोर्ट बढ़ता जा रहा है। तो हम देखेंगे कि जैसे जैसे बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाते जाते हो वैसे वैसे अब एक समय ऐसा आता है कि बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड और अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड बैलेंस हो जाती है। मतलब इन इलेक्ट्रॉनों को रोकने वाला जो बल था वो बाहर के बल से बैलेंस हो गया। इसके बाद जैसे ही आप इलेक्ट्रिक फील्ड आगे बढ़ाते हो वैसे ही इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो सवाल है यह कि जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है ये हम कहाँ से लाएंगे? तो जवाब इसका ये है कि ये जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको लाने के लिए आपको बाहर से बैटरी लगानी पड़ेगी, आपको बाहर से इस junction के अक्रॉस बैटरी लगानी पड़ेगी। तो जो बैटरी होता है उसका भी एक प्लस सिरा होता है, एक माइनस सिरा होता है। ये प्लस है, ये माइनस है, इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है एक्सटर्नल। तो अगर आपने इस P N junction device के साथ एक बैटरी जोड़ी, मान लो आपने एक तार लिया, यहाँ से यहाँ से तार लिया और ये तार यहाँ से किया, यहाँ आपने बैटरी लगा दी। बैटरी इस तरह से है, ये इसका प्लस है, ये इसका माइनस है, ये प्लस है, अरे ये प्लस है, ये माइनस है, इस तरह से। तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से हो गई है ना, प्लस से माइनस की तरफ, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड इसको अपोज करती हुई है। तो आपने पहले बैटरी का पोटेंशियल कम रखा था तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कम थी। जब इलेक्ट्रिक फील्ड कम है तो अंदर वाली इलेक्ट्रिक फील्ड अभी स्ट्रांग है इसकी तुलना में, तो ये इसको कह रहे नहीं कोई नहीं जाएगा, इधर रहेगा इधर रहेंगे, सब लोग इधर उधर रहेंगे, कोई क्रॉस नहीं करेगा।
फिर आपने धीरे धीरे इसको बढ़ाना शुरू किया, बढ़ाते बढ़ाते आपने एक समय ऐसा किया कि आपकी बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जैक्टली इस इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड को कैंसिल कर दी, और फिर और बढ़ाया तो क्या हुआ, ये इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होना शुरू हो गया इसके ऊपर से। अब बैरियर इतना ताकत पर नहीं रह गया क्योंकि आपको बाहर से इतना सपोर्ट मिल रहा है कि आप उसको शिफ्ट करा दे रहे हो। तो इस पूरी चीज़ को, इस पूरे आइडिया को हम कहते हैं बायसिंग। बायसिंग क्यों कहते हैं? क्योंकि हम बायसिंग का मतलब क्या होता है? बायसिंग कहते हैं अरे भाई उनका फैसला बड़ा बायस था, हम गए इंटरव्यू में हमारा नहीं हुआ, उनके भतीजे का हो गया, बड़ा बायस थे लोग। बायस मतलब जानबूझ के सपोर्ट करना, एक तरह से आप मान सकते हो एक सेंस में। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन को इंटरनली तो रोके जा रहे थे इस इंटरनल बैटरी की वजह से, लेकिन हमने बाहर से जो बैटरी लगाई इसने पर्पजली क्या किया, ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर दी कि हमारे इंटरनल विरोध के बावजूद भी इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होना शुरू हो गया। So this is called the biasing, this process is called biasing. यानी बाहर एक बैटरी को किसी पोटेंशियल, किसी P N junction device के साथ एक बैटरी को जोड़ना, एसोसिएट करना, this is called the biasing. इसी को हम बायसिंग कहते हैं। तो अब आप कहोगे सर ये तो ठीक है, ये, ये किस तरह की बायसिंग है? इस बायसिंग को मतलब, मतलब जब बाहर की electric field internal electric field को सपोर्ट अपोज करे, अपोज करे, बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड काम इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड को अपोज करके करंट को आगे बढ़ने देना है, चार्जों को आगे बढ़ने देना है, तो इसीलिए इसको फॉरवर्ड कहते हैं, क्योंकि यहाँ चार्ज आगे बढ़ते हैं और सर्किट के अंदर एक करंट का फ्लो होना शुरू हो जाता है। This is called the forward biasing, अग्र अभिनीति इसको कहा जाता है। लेकिन अगर हम पलट दें, पलटने का मतलब क्या हुआ? पलटने का मतलब ये हुआ कि बैटरी का हमने ऐसे कर दिया, इस तरह से, ये प्लस इधर कर दिया, माइनस इधर कर दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से हो गया। अब अंदरूनी इलेक्ट्रिक फील्ड और बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों एक दिशा में आ गई, तो अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड भी इलेक्ट्रॉनों के फ्लो को रोक रही थी, बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड भी इलेक्ट्रॉनों के फ्लो को रोकेगी, तो सारा मामला पलट गया। तो इस तरह की बायसिंग को हम नाम देते हैं reverse biasing. तो इस तरह से हमारे पास एक पहल, आपने यहाँ पर ये सीखा कि पहली बात तो एक P N junction डायोड बनता है, P N junction device बनती है, तो उसमें नेचुरल तरीके से, स्पॉन्टेनियस तरीके से इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होता है, पॉजिटिव निगेटिव आयन की लेयर क्रिएट होती है और एक इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाती है जो कि नेचुरल तरीके से इलेक्ट्रॉनों के फ्लो को उस junction के अक्रॉस जाने से रोकती है, और इस, इस, इस रीजन को हम पोटेंशियल बैरियर कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी मूवेबल चार्ज कैरियर नहीं रहता है, तो इस वजह से <clears throat> इस वजह से हम इसको डिप्लीशन लेयर कहते हैं। अब अगर हम बाहर से सपोर्ट करके इस सिस्टम को डिस्टर्ब करना चाहते हैं, हम चाहते हैं इलेक्ट्रॉनों का फ्लो आगे बढ़े, तो उसके लिए हमारे पास तरीका क्या है बच्चों? एक तरीका तो ये है कि आप बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड को अंदरूनी इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में लगाएं, ताकि एक समय ऐसा हो कि बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड अंदरूनी इलेक्ट्रिक फील्ड को क्वेंच कर दे, एक तरह से उसके ऊपर हावी हो जाए और इलेक्ट्रॉनों का फ्लो फिर होना शुरू हो जाएगा। ऐसी स्थिति को हम forward biasing कहते हैं। अगर आप इसका उल्टा करना चाहते हो, आप बैटरी की पोलैरिटी चेंज कर दो ताकि बाहरी इलेक्ट्रिक फील्ड अंदरूनी इलेक्ट्रिक फील्ड के सपोर्ट में आ जाए, तो सारा वो जो फ्लो हो रहा तो वो सब रुक जाएगा, उस तरह से नहीं होगा। और इस, इस, इस तरह की अरेंजमेंट को हम रिवर्स बायसिंग कहते हैं। तो आपके सिलेबस में टॉपिक है the, the V I characteristic, voltage current characteristic. तो voltage current कैरेक्टरिस्टिक का मतलब यही होना है कि बाहर से लगी हुई voltage, बैटरी का voltage कैसे बढ़ाते जाते हो और उसका असर क्या दिखता है यहाँ पर, करंट कैसे रुकी कम होती है, कैसे बढ़ती है, कैसे बहुत बढ़ती है। तो ये जो voltage के साथ करंट का वेरिएशन शो करने वाला जो, जो ग्राफ होता है उसी को हम P N junction डायोड का कैरेक्टरिस्टिक कर्व कहते हैं। कैरेक्टरिस्टिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो डायोड की सभी तरह के महत्वपूर्ण गुणों को समझा देता है। कैरेक्टरिस्टिक मतलब गुण होता है, प्रॉपर्टी होती है, तो सभी महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी जो होती हैं हमारे P N junction डायोड की उसको समझा दिया जाता है with the help of that curve. तो वो हमको वहाँ पर पढ़ना होगा। सो, चलिए फिर अभी एक छोटा सा टॉपिक और है, इसमें फर्मी लेवल पढ़ेंगे, देन फिर हम इस पे आएंगे। क्योंकि हमने यहाँ बता दिया है आपको इसके बारे में, तो उस टॉपिक में हम सीधे तौर पर फर्मी लेवल वाले टॉपिक पर जंप करेंगे, सॉरी सीधे तौर पर हम वी आई कैरेक्टरिस्टिक वाले टॉपिक पर जंप करेंगे और आपको कैसे वो करंट का बिहेवियर कैसे voltage के साथ चेंज होता है, एक मैथमेटिकल इक्वेशन भी है वहाँ पर, एक डायोड इक्वेशन कहलाती है, उसके थ्रू भी हम वहाँ पर उसको समझा सकते हैं। ठीक है, तो चलिएगा उस, उस टॉपिक को हम लोग वहाँ पर देखेंगे जहाँ हम पढ़ेंगे कैसे हम voltage करेक्टर करंट कैरेक्टरिस्टिक को स्टडी करते हैं। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, अपना ध्यान रखिए, हैव अ नाइस डे।